तो भी हम कैसे काम पढ़ते हैं यही बैचे हुए है इसे वाडर पुछते हैं देखे हम लोग मैं दिल्ली गया था जो कि जब जिस दिन इंकाउंटर हुआ था उस दिन मैं यहीं था और यहां से फौरण मैं दिल्ली चला गया था क्योंकि मुझे मालूम था कि यहां जो जिस तरह एससपी ने पूरा पिलान बनाया है इंकाउंटर करने का वो कोई भी ऐसे आसानी से वो छूटने वालों में से नहीं था और नौशाद मुस्तकीम को मैं खुले आम मीडिया के थुरो यह बात कहना चाहता हूं कि वो बिल्कुल बेगुनात है उनको जबरदस्ती मारा गया है और इसके सबसे ज़्यादार यहां के ससपी है आजैसानी और मैं इसलिए दिल ले गया था कि वहाँ जो जनरलिस्टों की टीम है जो बड़ी नेशनल टीम है जनरलिस्टों की उनसे बाता है बाकाइदा बात किया सुप्रीम कोर्ट के जो वकील है सीनियर वकील है परशान धूशन हो जैसे सारे लोग बिलकुल आने के लि है इनके पास तो आडर किस तरह लिया है वह आडर दे दे अगर इन्हों था इंशनाा हौसरेस्टिंग किया है तो यहाँ से पहुझते ही स्वस्प्रीम कोर्ट में यही केस हम ढलेंगे कि इन्म होने का ठीकाना नहीं उनके घर के नोजवान लोगों को मार दिया है अब हिसी जो लोग ये जोड रहे हैं, सस्पी साहनी से कई सवाल बनते हैं उनकों पर, ये कह रहे हैं कि जो है, उसकी उमर बाइस साल है, एक की सतरा साल है, और उसको दो हजार साथ में भी दिखा रहे हैं, तो दो हजार साथ में अगर दिखा रहे हैं, तो उस हिसाफ से ग्यारा साल काम ले हुए हैं और इन्हों इन्हीं की किचाल है पूरी जो प्लान है जो मारने का उनको मारा है सरकार से बस यही कि इसकी इंक्वाइरी स्टेट अपनी साइटी गठित करें उस पे हो और सीबिया इंक्वारी हो